हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं मावैशनों रूप में क्यों आई यहम बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं है पावन माढा धा यहां बनते बिगले का है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का तेता युग में बढ़े गया दैतियों का आत्या चांट होने लगी थी विजय धर्म की धर्म रहा था सभी देवताओं को थी फिर मा की यादा आई सरस्वती लच्मी और काली मा तीनों आई तीन देवियों ने मिलके कन्या का बनाया रूप ना देखा और नहीं सुना कभी ऐसा था स्वैरू हाथ जोड बोली कन्या है माता बतलाओं मुझे बनाने का परियोजन क्या है जदा समझाओं सभी देवता जैका रामाता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े कां है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े कां तीनों माता बोली इक राजारत ना सागर कन्या रूप में ले लो जनम तुम जाके उनके घर फिर कन्या ने तीनों के आदेश कमान किया राजा रत ना सागर के घर जाके जनम लिया त्रिकुटा और वेश्न भी उस कन्या का नाम पड़ा अदपुत कन्या जनमी राजा प्रसन हुआ है बड़ा यग्य हवन भी करता राजा और कभी करे सिका खेल खेल में राजा ने कई पस पच्छी दिये मार सोक में कई निर्दोस प्राणी मारे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का सोक पिता का वैश्न विकों तो रास नहीं आया क्यों करते वद निर्दोसों का पिता को समझाया अगर आप ना दे सकते हो निर्जीवों को प्राण किस हक से फिर आप हो लेते इन जीवों की जान बेटी के जो सुने विचार वो हर सित बड़ा हुआ वैश्न व धर्म का उस दिन से धर्ती पे जन्म हुआ किसी कवधना करना राजा हुक्म सुनाते है पावन कथा सुनाते है मा वैश्न रूप में क्यों आई यह हम मतलाते है है पावन मा का घाम यह बनते विगडे का है पावन मा का घाम यह बनते विगडे का फिर भगती के मार्ग पे कन्या का मन आया करना है मुझको तप माता पिता को समझाया सुनकर बेटी के मचनों को माता हुई बेचै बिना तुम्हारे बेटी हमारे कटे नहीं दिन रैट घोर तपस्या जंगल में तुम कैसे कर पाओगी देख के नर्भक्षी पसों को बेटी डर जाओगी घबराओ ना माता मुझको दे दो आशिरवार पर्योजन इस धर्ती पर आने का मुझे है यार ना चाहते हुए मात पिता अग्या दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का मात पिता की आग्या लेकर वन को किया प्रस्थान सागर तट पर जाकर करने लगी प्रभू का ध्यान अनजल उसने जाग दिया छोडे संसार के कान घोर तपस्या करने लगी वो रटे राम ही रा राम लखन सीता के खोज में सागर तट आए देख के कन्या की भगती को मन में हरसाए क्या चाहती हो है कन्या तुम मुझे को बतलाओ बोली अरधांगिनी रूप में मुझे को अपनाओ इस युग में पतनी मेरी सीता राम बताते है पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का बोले राम हे कन्या तुम्हारा तपना हो बेका कल युग में जब कल की रूप कलेंगे हम मोता फिर तुमको अरधांगी निरूप में हम तो अपनाएंगे इच्छा पूरण होंगी कल की रूप में जब आएंगे त्रिकूट परबत पर जाकर तब तक तुम वास करो भकतों का उद्धार करो दुष्टों का नास करो वहां वैश्नो देवी नाम से तुम जानी जाओगी सकल स्रिष्ट में हे कन्या तुम ख्याती पाओगी राम प्रभू फिर त्रिकुटा को ये वर दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्नो रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विग्डे का है पावन मा का धां यहां बनते विग्डे का सिरी राम के आँख्यां का मा पालन है गरती वैश्नो देवी रूप में माता सबके दुख हरती स्रंथा भावस जो भी आता है इनके दरबार सारे कश्ट हरे माता और खुसियां मिले अपार तीनो रूप में यहां बिराजे जग की रखवाली मात सारदा महा लक्ष्मी और महाकाली जिन भगतों को होता वैश्नो माता पे विस्वास नहीं तूटने देती माता बेटों की कोई आस तभी तुदर सन करने भत लाधो आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावैश्नो रूप में क्यों आई यह हम बत लाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का कट्रा से कुछ ही दूरी पर हनसाली इक गां, माता का एक भक्त हुआ था जिसका स्रीधर ना माता के चर्णों में उसकी ऐसी लगी लगन, छोटी छोटी कन्याओं का करता था पूजन गंगा जल से कन्याओं के पैरों को धोता, करवाता भोजन उनको चाहें खुद भूखा सोता अतिनिर्धन हो कर भी सबका करता था सम्मान, एक ही चिंता थी उसको ना थी कोई संता माता के चर्णों में नित अर्दास लगाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये आम मतलाते हैं है पावन मा का धां, यह बनते विगडे कां है पावन मा का धां, यह बनते विगडे कां भक्त सिरी धर के मन में फिर एक दिन उठा सवार भक्ती में क्या दोस है मेरी करती नहीं खयार क्यूं नहीं देती दर्सन मुझे को ये तो बतलाओं सच्चा दास तुम्हारा हूं मा मुझे को अपनाओं बोलासी से जुका कर मैंने अब मन में ठानी जब तक दर्सन ना दोगी ना खाओं अनपानी रोज की तरहा किया उन्होंने फिर कन्या पूजन कन्या रूप में माता के उनको हो गै दर्सन हाथ जोड कर कन्या से कुछ पूछन चाहत है पावन कथा सुनाते है मावेश रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यह बनते विगड़ेगा है पावन मा का धां यह बनते विगड़ेगा कौन अलो किक सकती है ये ना वो पहजाने करते प्रस्न इससे पहले खुद ही लगी बतलाने है मेरा आदेस की सारा गाउं को बुलवाओ मेरे नाम से कुटिया में भंडारा लगवाओ जो भी मिलता जाए उसको दे दे ना न्योता भोजन करवाने से बड़ा कोई पुन्य नहीं होता मन ही मन सोचे स्रीधर ये कैसे हो पाएगा छोटी सी कुटिया में कैसे सारा गाउं आएगा अति निर्धन ते स्रीधर चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का हे जगजन नी माता तुम ही रखना मेरी लाज कठिन पर इच्छा है मेरी मुझे को लगता है याज घर घर जा कर नी मंत्रड वो सब को दे आया भैरोनात कडेरा भी था रस्ते में पाया हात जोड कर बोला कल भंडारा लगवाऊंगा सारे गाओं के संग आपको भोजन करवाऊंगा बोले भैरोनात है स्रीधर क्या तुमने पाया फूटी कोडी नहीं है कैसे भंडारा लाया उस कन्या के बारे में स्रीधर बतलाते है पावन कथा सुनाते है मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का सुन स्रीधर की बात अचंभित भैरों बड़ा हुआ गोरकनाथ गुरू को सारी बात बताने लगा बोले गोरकनाथ की देखे कौन है वो कन्या करते हमको त्रिप्त अभी तक कोई नहीं जन्मा अपने सिस्यों संग हम स्रीधर के घर में जाएंगे देखते हैं वो कैसे हमको भोजन करवाएंगे भैरों और गोरक अपने सब छेलों संग आएं बने हचपन भोग देखके वो तो चकराएं कुटिया उतनी बढ़ जाती जितने जन आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का देखा के एक कन्या सबको भोजन रही खिला ना साधारन कन्या ये मन में संदेह हुआ बोले गुरु से भैरो इसका लेना पड़े इंतहान है साधारन कन्या कोई मैं नहीं सकता मान बोले भैरो कन्या से ये भोजन नहीं है खास पीने को हम चाहिए मदिरा और खाने को मास कन्या बोली है भैरो क्या तुमको नहीं विवेक ये है वैश्नो भंडारा क्या नहीं रहे तुम देख फिर भैरो कन्या का हाथ पकड़ना चाहते है पावन कथा सुनाते है मा वैश्नो रूप में क्यों आई ये हम दिलाते है है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का हाथ पकड़ना चाहां कन्या हो गई अंतर ज्यान पर अपने तप पे भी था भैरो को बड़ा अभिमान गर्ब जून की गुफा में माता फिर जा कर गई पैर खोज निकालूंगा मैं तुमको भैरो रहा था है गुफा के द्वार पे एक साधू ने भैरो को समझाया लौट जवापिस भैरो वर नाकाल तेरा है आया क्रोध में भरके भैरो ने उस साधू को दुदकारा क्या मुझे को तुम नहीं जानते भैरो नाम हमारा करते काम है पूरा जो जिद पे यण जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावै शोरूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगड़े का है पावन मा का धां यह बनते विगड़े का भैरो नात ने उस साधू की बात नहीं मानी हट करके घुस गया गुफा में वो भैरो अभिमानी माता को आभास हुआ अपना तिर सूल उठाया गुफा के पिछले भाग में जाकर रस्ता एक बनाया कहां गई वो कन्या भैरो होने लगा बेचैं जब तक भेद नहीं जानूंगा आयन मुझ को चैं त्रिकूट परवत की गुफा में वित्त मान थी मान कहां छुपेगी कन्या तेरा पीछा छोडू ना लांगुर वीर को पहरे पे फिर भैरों पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यूं आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का लांगुर वीर को फिर भैरों ने युद्त कली लल कारा का हाथ पीछे हटने वाले दिया जवाब करारा लेकिन लांगुर वीर में भैरों पढ़ने लगे भारी क्रोध में भरके आ गई माता अश्ट भुजा धारी वद करने को भैरों का माता हो गई मजबूर काट दिया सर भैरों नात का गिरा वो जाके दूर भैरों को अपनी गलती का फिर आभास हुआ किये कराए तपका मेरे माता नास हुआ माता से बिंती करके वो माफी चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगडे दां करुडा मैं मात ने फिर भैरों को माफ कियां भूल को कर दिया माफ तेरी मैंने इंसाफ कियां है भैरों ये तप तेरा यू व्यर्थ न जाएगा जो मेरे दर्सन करेगा वो तेरे दर्भी आएगा माने जाए मेरे दर्सन तेरे विना धूरे मेरे बात तेरे दर्भी आए तभी वो होंगे पूरे इसलिए जो भक्त बैशनों द्वार पे आते हैं माता के दर्सन कर भैरों मंदिर जाते हैं जोर जोर से जैकारा माता का लगाते हैं बावन कथा सुनाते हैं मावे शरूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का सपने में आकर माने स्रीधर को दिया वरता चार पुत्रों की घर में तेरे हो जाए संता युगों युगों तक पूजा मेरी तेरा वंस करेगा ना ही रहोगे निर्धन तुम ऐसा भंडार भरेगा माता के वचनों को सुनकर स्रीधर धन्य हुए सब इच्छाएं हो गई पूरी अतिप्रसन हुए तब से अब तक स्रीधर वन सही करता मा की पूजा वैश्नों धाम सा इस दुनिया में धाम नहीं है दूजा हो जी सुरेस और डियस पाल तुसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्नों रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेका है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेका